नमस्कार दोस्तों, जैविक खाद निर्माता आप सभी का बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, गोबर भरा हुआ है और इसमें पूरा पानी से भिंगाया गया। तो गोबर और इसमें डंडा भी खोस कर रखे हैं। मैंने कहीं कहीं पे हम लोग गड्ढा कर चुके हैं और उसी में हम लोग पानी डालें। तो इसे डालने का एक ही मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा इससे गैस निकल सके और ये गोबर ठंडा हो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से पानी आकर यहाँ जा रहा और यहाँ पर ये देखिए पानी गिर रहा है। इस तरह से हमारा पानी जमा भी होता रहता है। हाँ ये देखिए, और ये पूरी तरह से भिंगा दिया गया। यहाँ देखिए तो ये इस तरह से हमारा वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार हो रहा है और छाँव के नीचे बन रहा है। तो ये बहुत अच्छा उत्तम क्वालिटी का खाद तैयार हो रहा है। तो इसमें हम लोग एंजाइम, केचुआ सब कुछ छोड़ेंगे और ये खाद बहुत ही शक्तिशाली बनेगा और जीवाणु से भरपूर रहेगा, जैव शक्ति से भरपूर रहेगा। और ये देखिए सब जगह पानी जमा है, तो ये रात भर में सब पानी निकल जाएगा और अपने साथ गर्मी लेकर निकल जाएगा। तो हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।